Katihar के कोढ़ा विधानसभा क्षेत्र में एक सभा को संबोधित करते हुए Tejashwi Yadav ने मंच से यह कह दिया कि अगर आप बीमा भारती को नहीं चुनते हैं तो आप एनडीए को चुन लो, मतलब एनडीए को वोट दे दीजिए लेकिन pappu yadav को नहीं।
क्या Tejashwi Yadav कभी एनडीए उम्मीदवार को जिताने की बात कह सकते हैं? तो आप कहेंगे नहीं, लेकिन ऐसा हुआ है। क्यों हुआ ये बाद में बताएंगे, पहले Tejashwi Yadav का बयान सुनिए।
या तो एनडीए या तो इंडिया की लड़ाई है। या तो आप इंडिया को चुनो, और इंडिया को अगर नहीं चुनते हो बीमा भारती को तो आप एनडीए को चुन रहे हो। साफ बात, साफ बात है।
सुना आपने, कटिहार के कोल्हा विधानसभा क्षेत्र में एक सभा को संबोधित करते हुए Tejashwi Yadav ने मंच से कह दिया कि अगर आप बीमा भारती को नहीं चुनते हैं तो आप एनडीए को चुन लो। साफ बात है। अब तेजस्वी के बयान पर सियासत तेज है। जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने तंज कसते हुए कहा कि Tejashwi Yadav राजनीतिक तपिश के शिकार हो गए हैं, हताश हो चुके हैं।
हताशा में बयान दे रहे हैं। संतोष कुशवाहा जी की तो जीत दो हज़ार चौदह में भी हुआ था, उन्नीस में भी हुआ था, दो हज़ार चौबीस में होगा।
बीजेपी ने तेजस्वी पर हमला बोलते हुए कहा कि Tejashwi Yadav क्या एनडीए को जिताएंगे, एनडीए तो हर जगह जीत रही है।
सभा में Tejashwi Yadav ने तो कमाल कर दिया। जो बात वो सपनों में देखते हैं वो बात को चुनावी सभा में बोल रहे हैं। ये हकीकत जान चुके हैं कि उनके जो इंडिया गठबंधन के लोग हैं, इनके पास में कोई वोट कोई बिहार में बचा नहीं है।
आपको बताएं कि बिहार में दूसरे चरण की पांच लोकसभा सीट पर सबसे कड़ा और बड़ा मुकाबला Purnia सीट पर दिख रहा है। यहां मौजूदा सांसद और जेडीयू प्रत्याशी संतोष कुशवाहा, आरजेडी प्रत्याशी बीमा भारती और निर्दलीय प्रत्याशी pappu yadav के बीच त्रिकोणीय मुकाबला है। pappu yadav के निर्दलीय मैदान में उतरने से आरजेडी उम्मीदवार बीमा भारती की मुश्किलें बढ़ गई हैं। यही नहीं, pappu yadav कांग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के मौन समर्थन का दावा भी कर रहे हैं। यही वजह है कि Tejashwi Yadav Purnia में लगातार सभाएं कर रहे हैं और एक सभा को संबोधित करते हुए Tejashwi Yadav ने मंच से यहां तक कह दिया कि अगर आप बीमा भारती को नहीं चुनते हैं तो आप एनडीए को चुन लो। News eighteen के लिए कटिहार से सुब्रत गुहा की रिपोर्ट।
अब इंडिया नहीं तो एनडीए पर पप्पू नहीं वाले बयान को समझते हैं। तो देखिए, आरजेडी को MY समीकरण की पार्टी माना जाता है, यानी माना जाता है कि आरजेडी के बीस वोट बैंक यादव और मुसलमान हैं। बिहार में यादव जाति के सबसे बड़े नेता हैं लालू प्रसाद, और माना जाता है कि यादव जाति का ज्यादातर वोट लालू प्रसाद की वजह से आरजेडी को जाता है।
बीजेपी नेता आरोप लगाते हैं कि लालू प्रसाद का परिवार नहीं चाहता कि बिहार में यादव जाति का कोई और बड़ा नेता आगे बढ़े, और यही वजह है कि यादव जाति के किसी और नेता को ज्यादा बढ़ने से रोकने की कोशिश होती है, चाहे वो रामकृपाल यादव हो या pappu yadav. pappu yadav Purnia से कांग्रेस के टिकट पर एंटी अलायंस से चुनाव लड़ना चाहते थे। इसके लिए pappu yadav ने अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय करा लिया, यहां तक कि लालू प्रसाद से जाकर आशीर्वाद भी ले आए, लेकिन Purnia सीट कांग्रेस की बजाय आरजेडी के खाते में चली गई। pappu yadav का आरोप है कि उन्हें चुनाव लड़ने से रोकने के लिए ऐसा किया गया। फिर भी pappu yadav ने निर्दलीय चुनाव लड़कर Purnia की लड़ाई को त्रिकोणीय बना दिया है। अब अगर pappu yadav चुनाव जीत जाते हैं तो वो सीधे सीधे लालू प्रसाद के परिवार को चुनौती देने लगेंगे, और यही वजह है कि Tejashwi Yadav ने साफ साफ कह दिया है कि अगर मुझे नहीं वोट दोगे तो एनडीए को वोट दे दो, लेकिन किसी और को नहीं।